TSH Podcast, सब्सक्राइब करें हमारे नए चैनल को मैं मुरादाबाद से आया हूँ और मैं विशुल आर्टिस्ट हूँ और मैं बता दू जो आज मैंने नजम लिखी है कि उसका ख्याल दिमाग मैं कहां से आया क्या होता है कि हम लोग expect करते है कि हाँ वो मेरा crush है और मुझे उसे propose करना है लेकिन result में हमें क्या मिलेगा वो accept करेगा भी या करेगी भी यह होता है सबके साथ तो हाँ अगर एक बर इजहार हुआ तो ठीक है इंकार हुआ तो भी ठीक है तो बस वही सोच के मैंने थोड़ा साथ यह लिखाया है सिखा दो महबत की नजम मुझे सिखा दो महबत की नजम मुझे और मुझे अपनी जान मान लो बना लो मुझे नशा अपना और खुद को नशे का जान मान लो थैंक यू कहोगे तुम भी के एक रोज महफिल सी लगती है जिंदगी में देखो किसी के आने से पहले क्यों होता है विरान सा होता है सब कुछ लेकिन जब कोई आ जाता है लाइफ में तो रात को भी excitement होती है तो कहोगे तुम भी के एक रोज महफिल सी लगती है जिंदगी में तुम्हें भी मिलेगा मेरे हिस्से का वक्त तुमारे किस्सों में मैं गर्क हो जाओंगा उस में खाने में गर्क मतलब होता है फना हो जाना मैं गर्क हो जाओंगा उस में खाने में जहां तेरी हसी के चर्चे होंगे लबो पैमाने में खुद को चांद कर लो तुम खुद को बदनाम कर लो खुद को चांद कर लो तुम खुद को बदनाम कर लो मुझे एक उल्फत लिखो तुम और खुद को मेरी रात कर लो मैं कहूंगा तुम्हें बरकत अपनी मैं कहूंगा तुम्हें बरकत अपनी और बेजा रहोगे तुम बेकरार से तुम्हें भी लगने लगेगा एक सफर हमसफर सा और करने लगोगे तुम भी प्यार प्यार से मेरे दीदार की तड़प करोगे बेपनहा उलफत को बाहों में करोगे उलफते वक्त की बारिश होगी और हर लमः थम जाएगा साथ होंगे मैं और तुम और सारा जहान हमारे चर्चों में मसरूप होचाएगा भश्रूफ का मतलब होता है विरस्त हो जाना तो अभी ये तो मेरी practices थी कि हाँ मैंने इतना expect किया कि हाँ मैंने इतने practices कर लिए अपने partner के लिए अब जब मैंने इतना कर लिया तो हाँ वहाँ से भी जहार हो रहा है तो मैं उसके reply भी कर रहो यहाँ पे फिर लबो की अदला बदली होगी फिर लबो की अदला बदली होगी जजबात बिखर जाएंगे मैं खामोश और तुम खौप सजाओगे आज साथ हूँ तुमारे ये जमाने से फुरकत मान लो आज साथ हूँ अज साथ हूँ